नमस्कार, मैं संजीव कुमार। आज लोक व्यवहार, प्रभावशाली व्यक्तित्व की कला, Hindi translation of How to Win Friends and Influence People, इसका दूसरा भाग संक्षेप में आपके समक्ष प्रस्तुत करने का प्रयास कर रहा हूँ। इस महान पुस्तक के महान लेखक डेल कारनेगी महोदय हैं। प्रशंसा और चापलूसी में अक्सर लोग भ्रमित होते हैं। प्रशंसा के लिए साहस और उदारता की जरूरत होती है, जबकि चापलूसी द्वारा अपना उल्लू सीधा करने का प्रयास किया जाता है। चापलूसी का अर्थ है सामने वाले को वही बात बताना जो वह अपने बारे में सोचता है। राल्फ वाल्डो इमर्सन ने एक बार कहा था, आप चाहे जो भी भाषा प्रयोग कर लें, आप हमेशा वही बात कह पाएंगे जो आप हैं। प्रत्येक की सच्ची प्रशंसा की जा सकती है। इस संदर्भ में इमर्सन ने कहा है, प्रत्येक व्यक्ति में कोई न कोई बात ऐसी जरूर होती है जो मुझसे अच्छी है। मैं तुरंत ही वह बात सीख लेता हूँ। आपके द्वारा किया गया तारीफ दूसरे को हर्षित करता है और वे तारीफ के चंद शब्द आप स्वयं भूल जाते हैं, परंतु उसके जेहन में सदा के लिए बस जाता है। याद रखें, नया करने के लिए दुनिया में सबसे अलग बनना पड़ता है। हेनरी फोर्ड ने मानवीय संबंधों की कला की सुंदर व्याख्या की है। सफलता का सिर्फ एक ही रहस्य है और वह यह कि हम में वह क्षमता हो कि हम अपने सामने वाले का दृष्टिकोण, उसकी मानसिकता को समझ सकें तथा किसी भी घटना को केवल अपने दृष्टिकोण से ही न देखें।
लेखक का व्यक्तिगत अनुभव है कि यदि हम किसी व्यक्ति में सचमुच रुचि दिखाएँ तो चाहे वह कितना ही व्यस्त, कितना ही महान क्यों न हो, हमारी ओर कभी न कभी ध्यान ज़रूर देगा, हमें अपना कीमती समय तथा सहयोग ज़रूर देगा। एक तथ्य है कि कार्य और भावना साथ साथ चलते हैं और किसी भी कार्य पर नियंत्रण करने से हम अपनी भावना को भी नियंत्रित कर सकते हैं, क्योंकि कार्यों पर नियंत्रण करना सरल है, जबकि भावनाओं को नियंत्रण में रखना बहुत कठिन होता है। अतः प्रसन्न रहने के लिए हमें इस तरह बोलना तथा व्यवहार करना चाहिए जैसे हम बहुत प्रसन्न हों। आपका सुख दुख आपके दृष्टिकोण पर निर्भर है। जैसा कि विलियम शेक्सपियर ने कहा है, कोई भी वस्तु अच्छी या बुरी नहीं होती, उसे अच्छा या बुरा तो हमारा नज़रिया बना देता है। सदैव मुस्कुराते रहने की आदत डाल लें, क्योंकि इससे आपकी सहनशीलता बढ़ जाती है और जिससे भी आप मिलते हैं उसको आनंद की प्राप्ति होती है। किसी को प्रभावित करने के लिए आपको उसका नाम अवश्य याद रखना होगा, क्योंकि संसार में प्रत्येक व्यक्ति को दूसरों से अधिक अपने नाम में रुचि होती है। दूसरों को धैर्यपूर्वक तथा सहानुभूति के साथ सुने और उन्हें स्वयं के बारे में बताने के लिए प्रोत्साहित करें। ऐसा करने से आप या तो मित्र बनाते हैं या मित्रता स्थायी करते हैं।
दूसरों में रुचि, दूसरों की रुचि में यदि आप रुचि लेंगे तो दूसरे आप में रुचि अवश्य लेंगे। मानव व्यवहार का एक अति आवश्यक नियम है। अगर हम इस नियम का पालन करेंगे तो कभी भी कठिनाई में नहीं फंसेंगे। हमारे पास अनगिनत सच्चे मित्र होंगे और हम सदा प्रसन्न रहेंगे। लेकिन इस नियम को तोड़ते ही हम कठिनाइयों के घेरे में होंगे। यह नियम है, दूसरे व्यक्ति को सदैव महत्वपूर्ण अनुभव कराओ, क्योंकि प्रत्येक ईश्वर की रचना है। धन्यवाद, नमस्कार। शेष अगले अंक में।